हर्ताल के समर्थन में उत्रे युनियन नेता कहा, सरकार ने जन विरोधी कनून रद नहीं किये तो आंदोलन आगे बढ़ेगा तारांकिन, देश्व्यापी हर्ताल के समर्थन में आज बनियाडी में विभिन ट्रेड युनियनों से जुड़े श्रमिक संगठनों के नेताओं ने सरकार का विरोध जताते हुए ततकाल सभी तरह के श्रम विरोधी कानूनों तथा निजेकरण के फैसलों को वापस लेने की मांग की. श्रमिक नेताओं ने कहा कि केंद्र की मोधी शाह की सरकार पूरी तरह से कॉपरेट परस्त तथा मजदूर किसानों की विरोधी है. इस सरकार की एक-एक नीतियों से कॉपरेट जगत को फाइदा पहुँच रहा है, जबकि श्रमिक वर्ध तबाह हो रही है. अनुनों को रद नहीं किया तो ये लवाई सिलसिलेवार धंग से आगे बढ़ेगी. आज के अंदोलन में अन्यलोगों के अलावा युनाइटड कोल वकर्स युनियन एटक के देव शंकर मिश्रेवं जीबलाल बेलदार, CMW के राजेश कुमार यादव, राजेश सिन्हा एवं पपुखान, जारकंट कोलियरी मजदूर युनियन के तेजलाल मंडल, नरेश कोल एवं महेश यादव, कोलपीर्ड मजदूर युनियन के अमित यादव, एवं अशोक मंडल आधी प्रमुक रूप से मौजूद थे.